शपत गरेंट समार हो चल रहा था एंडिये सरकार का और दूसरी तरफ रियासी में निहत्थे तीर थ्यात्रियों पर आतंकी हमला हुआ जिसमें लगभग 10 तीर थ्यात्री मारे गए हमें कहा जाता है पिछले 10 साल से कहा जा रहा है कि कश्मीर में शांती आ गई है कहा है वो शांती किसके लिए है वो शांती जो बाहर से मजदूर महां काम करने जाते हैं उनके लिए शांती नहीं है कश्मीरी पंडितों से पूछिए वो नहीं मानते कि शांती आ गई स्थानिय नागरिकों से पूछिए वो नहीं मानते कि शांती आ गई सुरक्षा बलों के लिए शांती नहीं परेटकों के लिए शांती नहीं मेरे राजी राजिस्तान से दस दिन पहले दो परेटकों पर हमला हुआ कहा है शांती सिर्फ शांती के बारे में भाशन दे देना और अपनी धोकना अपणी छाती ठोकना किसाब शांति ले झाटि नहीं आती एक तरफ शपत गहंट चल रहा था दूसरी तरफ आतंकी हमला रहा था यह सभाव है क्रिकेट और आतंकवाद साथ चल सकता है अब हम भी जानना चाहते हैं सरकाससी शिलफ लफाजी करने से शांती नहीं आती क्या वो ठोस कदम उठाए जा रहे हैं इसका अब जवाब ये देश मांग रहा है कश्मीरी पंडित मांग रहे हैं परेटक मांग रहे हैं स्थानिय नागरिक मांग रहे हैं सुरक्षाबल मांग रहे हैं और हमारे तीर थ्यात्री मांग रहे हैं इसका हमें कहा जाता है पिछले दस साल से कहा जा रहा है कि कश्मीर में शांती आ गई है कहा है वो शांती किसके लिए है वो शांती जो बाहर से मजदूर महां काम करने जाते हैं उनके लिए शांती नहीं है कश्मीरी पंडितों से पूछिए वो नहीं मानते कि शांती आ गई स्थान नहीं है शांती सिर्फ शांती के बारे में भाशन दे देना और अपनी ठोकना अपनी छाती ठोकना की साथ शांती ले आया है मैं उससे शांती नहीं आती एक तरफ शपद ग्रेंड चल रहा था दूसरी तरफ आतंकी हमला हो रहा था और तीसरी तरफ क्रिकेट चल रहा था यह हो क्या रहा है क्या क्रिकेट और आतंकवाद साथ चल सकता है अब हम भी जानना चाहते हैं सरकार से सिर्फ लफाजी करने से शांती नहीं आती क्या वो ठोस कदम उठाए जा रहे हैं इसका अब जवाब ये देश मांग रहा है कश्मीरी पंडित मांग रहे हैं परेटक मांग हैं स्थानिय नागरिक मांग रहे हैं सुरक्षाबल मांग रहे हैं और हमारे तीर थ्यात्री मांग रहे हैं इसका जवाब देना होगा अब डॉक्टर बनने का सपना करें साकार, नाशनल मेडिकल कॉलेज बीर गंज नेपाल से नाशनल मेडिकल कॉलेज बीर गंज नेपाल, अक्रेडिटेड बाई आई-ए-ओ अडे, ये गाड़ी किसम लगा दिया हाँ अब क्या करूँ अडे, यहां तो ऑटोफायस करें स्टीकर लगाया है इसके QR को स्काइन करके मैं इसके ओनर के इनफॉर्म करता हूं था कि वो अपनी गाड़ी यहां से हाट आले अच्छा आप ही है क्या जिन्होंने ये ओटोफायल का QR करके मुझे मैसेज किया था अच्छा सुरीन माफ कीजिए, मैं अभी अपनी गाड़ी हटा लेता हूं यहां से